Hello everyone, welcome to the channel of KV TEACHERS GUILD. बच्चों, आज इस वीडियो में हम थर्ड क्लास EVS का एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है फ्लाइंग हाई। हाई मीन्स ऊंचा, फ्लाई मीन्स उड़ना, तो ऊंचाई पर उड़ना। अब उड़ कौन सकते हैं? Who can fly? The birds obviously, जो आपके पक्षी हैं वो उड़ सकते हैं because they have wings, क्योंकि उनके पंख होते हैं। तो कहने का मतलब है इस चैप्टर में आप बहुत सारी बर्ड्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। कुछ रिडल्स आपको दी हुई है। सबसे पहले पहेलियों से आपको बर्ड्स को पहचानना है, क्योंकि काफ़ी बर्ड्स को आप जानते हैं, इनको जानते होंगे। ये हमारी नेशनल बर्ड पीकॉक है, ये parrot, crow, pigeon and everything. तो चलिए चैप्टर को रीड करेंगे, बर्ड्स के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देखेंगे, जो क्वेश्चंस हैं आपकी NCERT में उनके आंसर्स भी साथ-साथ डिस्कस करेंगे। कोई भी बच्चा अगर नया हो चैनल पर तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि नेक्स्ट टाइम कोई भी वीडियो आपकी क्लास की आती है तो उसको आप मिस ना करें। Okay, let's begin now. Chapter 8 flying high. तो पहले कुछ रिडल्स दी हुई है आपको। On my head I have a crest, all say I dance the best, of my feathers I am proud, before the rain I cry aloud. Of my head मेरे सर, ऑन my head मतलब मेरे सर के ऊपर, I have a crest, एक क्रेस्ट है, कलगी है। कलगी क्या होती है, ये आपने आई थिंक सेकेंड क्लास के बुलबुल चैप्टर में भी पढ़ी थी। कुछ नहीं, बालों का बहुत सारा गुच्छा होता है सर के ऊपर जो कि एक क्राउन जैसा दिखता है, जैसे कि ये देखिए आप पीकॉक के सर के ऊपर होता है। तो ये जो बर्ड है आपकी, इसके सर के ऊपर भी क्रेस्ट है। सभी कहते हैं आई डांस द बेस्ट, कि मैं बहुत अच्छा डांस करता हूँ। मेरे फेदर्स जो हैं, मेरे पंख, उन पर मैं बहुत प्राउड हूँ, मुझे बहुत गर्व है, वो बहुत अच्छे हैं। और बिफोर द रेन, बारिश से पहले, आई क्राई अलाउड, मैं ज़ोर से रोता हूँ। कौन है ये? ये है पीकॉक। और ये देखिए, ये है इनकी पिक्चर्स, आप सबने देखी होगी। बहुत अच्छा डांस करते हैं जब अपने पंखों को फैलाते हैं। फेदर्स देखिए कितने बड़े हैं, और ये इंडिया की नेशनल बर्ड भी है। Next is long and grooved is my tail, high up in the sky I sail, I picked and eat all the mice, the dash is what you call me. मेरे जो टेल है, मेरी जो पूंछ है, वो बहुत लॉन्ग है, ग्रूव्ड है, बहुत अच्छे से ग्रूविंग उसकी हो रखी है, बड़ी हुई है। मैं बहुत स्काई में, बहुत हाई, बहुत ऊंचाई में सेल करता हूँ, तैरता रहता हूँ, बहुत ऊंचाई में उड़ता हूँ। मैं पिक करता हूँ, उठाता हूँ और खा लेता हूँ सारे चूहों को। तो कौन हूँ मैं? ये है ईगल, बाज जिसे आप कहते हैं। और ये देखिए, ये रही पिक्चर इनकी, ईगल। ओके, Next is my feathers are green, my beaks red. मेरे फेदर्स ग्रीन है, पंख ग्रीन है, बीक रेड है, चोंच लाल है। Guava and green chilli I am fed, और मैं अमरूद और हरी मिर्च जो है उस पर फीड करता हूँ, उनको खाता हूँ। I love to imitate people's voice, मैं लोगों की आवाज़ को इमिटेट करता हूँ। इमिटेट करना मतलब नकल करता हूँ। And keeping keep making a lot of noise, और बहुत आवाज़ करता रहता हूँ। कौन हूँ मैं? I am a parrot. ये हैं parrot. Next is black are my feathers, मेरे पंख ब्लैक हैं। एंड ब्लैक is my, और ब्लैक क्या है? मेरी बॉडी भी ब्लैक है। Caw caw all day I do all the day long, और मैं सारा दिन क्या करता हूँ? काव काव करता हूँ। कौन है ये? ये है क्रो, कौवा। और ये रही इनकी picture. Next is Kuhu Kuhu is my sound, मेरी साउंड है कुहू कुहू। Everywhere I am found, मैं हर जगह मिलती हूँ। My sweet voice gives me fame, मेरी स्वीट वॉइस ने ही मुझे इतना फेमस बनाया है, इतना प्रसिद्ध किया है, फेम दिया है मुझे। डैश is my name, मेरा नाम क्या है? कोयल या फिर कुक्कू। इंग्लिश में कुक्कू कहते हैं, हिंदी में कोयल, आप कोयल भी लिख सकते हैं। ओके, और ये हैं देखिए कुक्कू, देखने में काफ़ी हद तक क्रो जैसी दिखती है, इनकी बॉडी भी बिल्कुल ब्लैक है, लेकिन आवाज़ दोनों की बहुत अलग है। इनकी वॉइस बहुत स्वीट है और कौवे की तो आप जानते हैं बहुत कर्कश आवाज़ होती है, कानों में चुभती है। नेक्स्ट ये देखिए क्या कह रहे हैं, dead animals I do eat, मैं मरे हुए जानवरों को खाता हूँ। Making places clean and neat, और जगहों को एकदम साफ सुथरा बना देता हूँ। High up in the dash I fly, मैं किस में बहुत ऊंचा उड़ता हूँ? High up in the sky I fly, आसमान में बहुत ऊंचा उड़ता हूँ। Vulture is what I am called by, और मुझे क्या कहते हैं? वल्चर, गिद्ध कहते हैं। नेक्स्ट देखिए ये क्या कह रहे हैं, my beak is pink feathers grey, मेरी बीक जो है वो पिंक है, फेदर्स ग्रे है। Gutter goo I do on all day, और मैं सारा दिन गुटर गु गुटर गु करता रहता हूँ। In houses I make my home, घरों के अंदर मैं अपना घोंसला बनाता हूँ। और dash is how I am known, और मुझे क्या कहा जाता है? मुझे कहा जाता है पिजन। कैसे जाना जाता है? पिजन के नाम से, कबूतर के नाम से। ओके, नेक्स्ट ये क्या कह रही है, my beak is very special, मेरी जो चोंच है वो बहुत स्पेशल है, बहुत अलग है। I use it like a needle, मैं इसे एक सुई की तरह यूज़ करती हूँ। Stitching leaves I make my home, leaves को, पत्तियों को स्टिच करके सिल के मैं अपना घर बनाती हूँ। दो पत्तियों को सिल के उसके बीच में ये अपना घर बनाती है। The dash bird is how I am known, और मैं कौन सी बर्ड के नाम से जानी जाती हूँ? ये जानी जाती है टेलर बर्ड के नाम से।
यहाँ पर आप लिखेंगे टेलर बर्ड। अच्छा, बर्ड लिखा हुआ है टेलर सिर्फ, जैसे टेलर आपके कपड़े स्टिच, स्टिच करता है ना सुई से, ऐसे ही क्योंकि ये लीव्स को स्टिच करती है इसलिए इनका नाम टेलर बर्ड रख दिया गया है। अब देखिए ये क्या कह रहे हैं, in trunk of trees holes I make, tree के ट्रंक में, तने में मैं होल कर देता हूँ, छेद कर देता हूँ। हिडन इंसेक्ट्स आई इनटेक, छुपे हुए जो इंसेक्ट्स हैं, कीड़े हैं, वो भी मैं खा लेता हूँ। टक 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 I work all day, टक टक करके मैं सारा दिन काम करता रहता हूँ। The woodpecker is what people say, और मुझे लोग क्या कहते हैं, वुड पेकर कहते हैं। तो ये हैं आपके वुड पेकर। ओके, नेक्स्ट। अब ये सब लोग अपनी अपनी बात बता रहे हैं सभी कि मैं ये हूँ, मैं ये हूँ। अब देखिए आउल क्या कह रहा है, why is there so much noise in the jungle, जंगल में इतना शोर क्यों हो रहा है। I just can not sleep, मैं सो नहीं पा रहा हूँ, क्योंकि आउल दिन में सोता है, रात में जागता है। दिन में सभी जो बर्ड्स हैं वो अपनी बात बता रहे हैं, तो ये बेचारा सो नहीं पा रहा है। अब ये बुलबुल है आपकी स्पैरो, आपने सेकेंड क्लास में इनके बारे में बहुत सारी चीज़ें पढ़ी है। तो ये कहती है dear owl, all the, the birds are all praising themselves and shouting, सभी अपनी तारीफ़ें कर रही हैं और चिल्ला रही हैं सारी चिड़िया, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैं ये करता हूँ, मैं ये सिलती हूँ, मेरे फेदर्स पिंक है, मैं होल करता हूँ। ओके, चलिए इसी के साथ ये आपका फिनिश होता है। होपफुली काफ़ी न्यू बर्ड्स के बारे में आपने जाना होगा, वैसे आप इन सभी को पहले भी जानते हैं। आगे आते हैं, the owl said stop the hullabaloo, stop, stop the hullabaloo, ये हल्ला गुल्ला बंद करो। वाई आर यू क्वेरलिंग, तुम सब क्यों क्वेरल कर रहे हो, क्यों झगड़ा कर रहे हो। We are all special in our own ways, हम सभी अपनी अपने अलग-अलग तरीकों से स्पेशल है। Our claws, beaks, feathers and sounds are different, yet we all are birds. हमारे पंजे, हमारी चोंच, हमारे पंख, हमारी जो आवाज़ है, सभी अलग है एक दूसरे से। सभी बर्ड्स की आप देखिए, दो की किसी की भी सेम आपको नहीं मिलेगी, लेकिन फिर भी हम सभी बर्ड्स ही तो है, चिड़िया ही तो है। If we all looked alike, अगर हम सब एक जैसे ही दिखते, एट द सेम फूड, सभी एक ही खाना खाते, and made the same sound, और एक ही जैसी आवाज़ होती, think how dull the world would be, तो सोचिए दुनिया कितनी बोरिंग होती। सारी चिड़िया बिल्कुल एक जैसी दिखती है, एक ही खाना खाती है, है ना, तो बहुत बोरिंग हो जाता सब कुछ, डल दिखता सब कुछ। इसलिए हम अलग-अलग हैं, इसलिए हम अच्छे हैं। Which of the birds mention in the lesson have you seen, write their names. आपने कौन-कौन सी बर्ड्स देखी है, उनके नाम आपको लिखने हैं। पैरट आपने देखा होगा, पीकॉक भी ज़रूर देखा होगा, ईगल देखी होगी, आसमान में उड़ती ही रहती है, एंड then owl शायद देखा हो, आउल शायद ना भी देखा हो, आपने स्पैरो देखी होगी लेकिन।
और कौन से बर्ड है जो आप क्रो ज़रूर देखा होगा, पिजन ज़रूर देखा होगा, ओके, कोयल भी हो सकता है देखी हो, कोयल। इसके अलावा और एक बर्ड आप लिख दीजिए जो आपने देखी है, जो ऊपर मेंशन्ड है। Now go outside, अब बाहर जाइए, look for birds on trees, in water, on the ground and in around bushes. How many birds could you see? बाहर जाइए और अलग-अलग बर्ड्स को देखिए, पेड़ के ऊपर, पानी के आसपास, कोई झाड़ी हो, अराउंड the bushes, उनके चारों तरफ कितनी बर्ड्स आपने देखी वो आपको काउंट करके यहाँ पर लिखनी है। In the table write the name of birds. Table में आपको आगे एक टेबल दी है, उसमें बर्ड्स के नाम लिखिए और टिक करिए उन प्लेसेस पर जहाँ पर आपने उनको देखा। जैसे कि नेम ऑफ बर्ड, बर्ड का नाम मान लीजिए सबसे पहले क्रो से शुरू करते हैं क्योंकि कौवा बहुत आसानी से आपको देखने को मिल जाएगा। क्रो, क्रो पानी में तो नहीं रहता, ऑन the trees पेड़ के ऊपर हो सकता है आपने देखा हो, एंड, uh, इन the house घर में भी कई बार आ जाता है, मान लीजिए आपने उसको उड़ते हुए भी देखा क्रो को। पिजन आपको आसानी से मिल जाएगा। पिजन को आपने कहाँ देखा, मान लीजिए जी ई ओ एन, पिजन को मान लीजिए आपने ग्राउंड के ऊपर देखा अनाज खाते हुए और घर में भी देखा, घोंसला क्योंकि ये घर में ही बनाता है। उसके बाद डक आपने देखी, डक कहाँ मिलेगी आपको, इन वाटर, पानी के अंदर मिलेगी। फिर आपने पैरेट देखा, एक पैरेट कहाँ पर दिखा आपको, इन the house, घर में किसी ने पाला हुआ है, इसलिए हेन आपने देखी, हेन कहाँ मिलेगी, घर के अंदर आपको मिलेगी, ग्राउंड के ऊपर। ओके, और कोई अगर आप बर्ड लिखना चाहें, आपने कहीं देखी हो, वो भी आप इसमें लिख सकते हैं। ये सिर्फ आंसर मैंने आपको सजेस्ट किया है, आई एम श्योर बहुत बर्ड्स के बारे में आप जानते होंगे। Have you ever notice, notice that different birds have different type of beak? क्या आपने कभी नोटिस किया है अलग-अलग बर्ड्स की अलग-अलग बीक होती है? ये देखिए यहाँ पर आपको तीन टाइप की बीक्स दिखाई हुई है, चोंच तीनों कितनी अलग है। ये देखिए इससे कितनी डिफरेंट है, ये बिल्कुल ऐसे है इक्वल, और ये देखिए ये इसकी शेप कितनी डिफरेंट है। तो सभी की, जितने भी हमारे एनिमल्स हैं सभी की बीक अलग होती है। Given below are pictures of beak of birds, look at them carefully, identify the birds and write their name. In birds को आइडेंटिफाई करो, ये किसकी पिक्चर्स हैं और उनके नाम लिखो। तो सबसे पहली जो पिक्चर है ये है पैरट, ये है क्रो, और ये तो आप सब जानते ही हैं पीकॉक। आपने इनके जो सर के ऊपर क्रेस्ट है उससे भी पहचान लिया होगा। नेक्स्ट ये है eagle and this is crane, बगुला जिसे आप कहते हैं। In the blank space draw one picture of the beak of some other bird. इस पिक्चर में एक किसी और बर्ड की बीक आपको ड्रॉ करनी है, कलर करिए और उसका नाम लिखिए। तो देखिए इसके लिए कुछ बर्ड्स की बीक आपकी की पिक्चर्स आपको दिखा देते हैं, जो भी आप बनाना चाहें आप बना सकते हैं। Parrot, woodpecker, black bird, finch, sparrow, falcon. Okay, और क्योंकि कलर करना है ये कुछ कलरफुल बीक्स है, आप यहाँ से एग्जांपल ले सकते हो, कोई भी एक बीक जो आपको इजी लगे बनानी वो बना देंगे। कीवी की देखिए कितनी लंबी चोंच होती है, बहुत पतली होती है। और okay, just as birds have different type of beaks, जैसे बर्ड्स की बीक्स अलग अलग होती है, चोंच अलग होती है, they also eat different types of food. ऐसे ही वो अलग अलग टाइप के फूड भी खाते हैं, खाना भी खाते हैं। वाइल सम ईट फ्रूट्स, और इसलिए बीक सबकी अलग है क्योंकि सबको अलग अलग खाना खाना है। किसी को फ्रूट खाना है, कुछ सीड्स बीज खाते हैं, कुछ एग्स खाते हैं, वाइल अदर्स ईट फिश, कुछ फिश खाते हैं। तो आपको बर्ड्स को उनके फूड के साथ यहाँ पर मैच करना है। ओके, तो ये देखिए फर्स्ट is ये है आपके वल्चर। वल्चर हमने देखा कि ये जो डेड एनिमल्स हैं उन्हें खाते हैं, तो इसको चिड़िया से आप मैच करेंगे। कैसे आएगा ये, यहाँ से यहाँ से यहाँ, then ऐसे। तो इस तरीके से आप इसको यहाँ से मैच कर देंगे। सेकंड है आपके ईगल। ईगल आप जानते हैं माउस को खाते हैं, माइस को खाते हैं, तो ये इनको आप माइस से मैच करेंगे। नो, ये इनका रास्ता यहीं से जाएगा, इनको माउस के पास तक पहुंचा देना ऐसे। नेक्स्ट ये हैं आपकी हुदहुद, जो कि इंसेक्ट्स को खाती हैं, तो इनको इंसेक्ट यानी कि यहाँ से मैच करना है, तो इनको मैच कर दीजिए इंसेक्ट से, हुदहुद को ऐसे। ये बहुत अलग हो गया, होपफुली आपको समझ में आ रहा हो कि कैसे इनका रास्ता जा रहा है। आप खुद भी ट्राई कर लीजिए, ये तो पजल टाइप है ऐसे। नेक्स्ट है आपके पैरट। पैरट आप जानते हैं ये चिली खाते हैं, हरी मिर्च। पैरट को हरी मिर्च तक पहुंचाना है आपको। चलिए ग्रीन ही कलर चूज़ करते हैं। हम्म, फ्रॉम वेयर, रास्ता कहाँ से है इनका? ओके, यहाँ से जाएंगे, then like this, this, and that is how you will reach to chillies, green chillies. Last है पिजन। पिजन आप जानते हैं ग्रेन्स खाते हैं, इनको ग्रेन्स तक पहुंचाना है। सो नो, ऊपर नहीं जाना, यहीं से रास्ता आ जाएगा सामने, ऐसे सीधे जाके और ऐसे करके आप यहाँ से ग्रेन तक पहुंचा देंगे इनको। ओके, ये बहुत हौच पोच हो गया, आप थोड़ा पेंसिल से करेंगे, थोड़ा छोटा लाइट, तो ये ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा आपको। तो ये फूड आपको याद होने चाहिए, मैचिंग तो बाद की बात है। फर्स्ट is vulture. Vulture का जो फूड है वो होते हैं आपके dead animals. Second is eagle. Eagle का जो फूड है वो माइस है। थर्ड is हुदहुद। हुदहुद का जो फूड है that is, इसको इंग्लिश में हुपू बर्ड बोलते हैं, पी ओ ई। हुपू क्या खाती हैं? ये खाती हैं इंसेक्ट्स को, कीड़ों को। आपका जो पैरट है ये चिली खाते हैं, और जो पिजन है ये ग्रेन्स खाते हैं। Okay, next is have you ever notice that bird fly and walk in different ways? क्या आपने कभी नोटिस किया सभी बर्ड्स अलग तरीके से उड़ते हैं और, अ, चलते हैं? जैसे कि आपने अगर पिज-, अ, पिजन को देखा हो वो अलग उड़ता है, अगर आपने किसी ईगल को देखा हो वो कांस्टेंट पंख फैला के आसमान में ऐसा लगता है सेल कर रहा है, तैर रहा है। उसके बाद आप अगर पीकॉक को देखें वो बहुत कम डिस्टेंस उड़ पाता है। Their neck movement also differ, उनकी जो नेक की गर्दन की मूवमेंट है, जैसे वो गर्दन को चलाते हैं वो भी अलग है। The myna moves her neck back and forth with a jerk, मैना जो है वो एक झटके के साथ अपनी गर्दन को आगे पीछे घुमाती है। The owl can rotate its neck backward to a large extent, owl अपनी गर्दन को काफ़ी पीछे तक घुमा लेता है, जबकि बाकी एनिमल्स ऐसा नहीं कर पाते, वो सिर्फ थोड़ा सा लेफ्ट थोड़ा सा राइट ही देख पाते हैं। Can you move your neck like the owl, अपनी गर्दन को पीछे तक घुमाने की कोशिश करिए, क्या आप आउल की तरह पीछे तक जा पाएंगे? बहुत पीछे तक नहीं जा पाएंगे, 90 डिग्री से थोड़ा सा आगे जा सकते हैं, ज़्यादा पीछे नहीं। There are some birds which can imitate your voice, कुछ ऐसी बर्ड्स हैं जो आपकी वॉइस को इमिटेट कर सकती है, नकल कर सकती है। Do you know the name of any such bird? बिल्कुल हम जानते हैं, ये हैं पैरट। इनकी एक पिक्चर आपको ड्रॉ करनी है, पैरट की कई पिक्चर्स आपको ऊपर दी भी हुई है, तो पैरट की एक फ़ोटो आप बना देंगे अपनी कॉपी में। गो आउटसाइड, बाहर जाइए, and watch how birds walk and move their neck. देखिए बर्ड्स कैसे वॉक करती है, कैसे अपनी गर्दन को मूव कराती हैं। लुक एट their feathers, उनके पंखों को देखिए, and listen to the sounds made by them, और जो वो आवाज़ करती है उनको सुनिए। Copy the sounds and made by three birds, जो साउंड है बर्ड्स की उनको कॉपी करिए, जैसे गुटर गु, काव काव, कुहू कुहू जो करते हैं उसकी नकल आपको करनी है। Copy their neck movement too, कैसे वो अपनी गर्दन इधर उधर जल्दी जल्दी करते हैं उसको भी कॉपी करिए, और अपने फ्रेंड से पूछिए कि आपने कौन सी बर्ड की एक्टिंग अभी की है, मतलब एक्टिंग करनी है, आपके फ्रेंड आपको पहचानेंगे। बर्ड्स अपनी गर्दन इतनी जल्दी जल्दी इधर उधर क्यों करते हैं? क्योंकि आपने देखा होगा उनकी आईज जो है वो मूव नहीं हो पाती। आप सामने देखिए, आप अपनी आंखों को लेफ्ट राइट कर सकते हैं, आई बॉल्स जो हैं वो आपकी घूम जाती है। बर्ड्स की नहीं घूमती है, उनकी आंखें फिक्स होती है एक जगह, इसलिए अगर उन्हें थोड़ा भी इधर देखना है तो उनको गर्दन घुमानी पड़ती है, because eyes move नहीं करती हैं। ओके, ये इसका रीज़न है। खैर आपकी बुक में नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए क्योंकि मूवमेंट के बारे में बताया हुआ है। The feathers of birds are also of different colour, ये तो आप जानते हैं। सभी चिड़ियाओं के जो पंख है वो अलग-अलग रंग के होते हैं, शेप्स अलग है, साइज अलग है, किसी के बहुत ज़्यादा पंख है, किसी के बहुत कम है। Their feathers help them to fly and keep them warm too. Feathers का क्या काम है पंखों का? एक तो वो फ्लाई करने में हेल्प करते हैं, उड़ने में मदद करते हैं, ये तो हम सभी जानते हैं, लेकिन उनको वार्म भी रखते हैं, उनको गर्म भी रखते हैं सर्दी के मौसम में। From time to time birds lose their old feathers. आपने कई बार चिड़ियाओं के पंख पड़े हुए देखे होंगे ग्राउंड के ऊपर।
तो टाइम टू टाइम वो अपने फेदर्स को लूज करती रहती हैं and new ones grow in their place, और नए उनकी जगह आ जाते हैं, जैसे आपके बाल आते हैं। You must have often seen feathers on birds lying around. आपने बर्ड्स के फेदर इधर उधर पड़े देखे होंगे। कुछ फेदर्स को कलेक्ट करिए, उनके शेप, साइज, कलर्स देखिए, डिस्कस करिए। आपको पिक्चर्स भी बनानी है बर्ड की इन योर नोटबुक और उनके फेदर्स पेस्ट करने हैं। ये देखिए कितने ब्यूटीफुल फेदर्स है बर्ड्स के जो आपको मिल जाएंगे। आप भी ऐसा ही कलेक्शन बना सकते हैं, है ना। ये क्रो का है, जैसे पहचान में आ रहा है अलग से, ये भी क्रो का है। नो, ये क्रो का है क्योंकि बड़ा है, ये किसी और बर्ड का है। इसको भी आप आसानी से पहचान सकते हैं। कौन सी बर्ड का है ये? ये देखिए अगेन वन मोर। तो ऐसे ही आप भी डिफरेंट फेदर्स कलेक्ट करिए और अपनी कॉपी में आपको ये पेस्ट करने हैं। Other than birds what are some other animals that can fly? Birds के अलावा और कौन-कौन से एनिमल्स हैं जो उड़ सकते हैं? चिड़ियाओं के नाम आपको नहीं बताने हैं यहाँ पर। तो देखिए बटरफ्लाई उड़ सकती है, काफ़ी इंसेक्ट्स ऐसे हैं जो उड़ सकते हैं। एनिमल्स के नाम बताने हैं, कभी आप प्लेन कहो कि प्लेन उड़ सकता है। बटरफ्लाई, हनी बीज, मधुमक्खियाँ उड़ सकती है। हाउस फ्लाई, आपके घर की जो मक्खियाँ हैं वो भी उड़ सकती है। मॉस्किटोज, मच्छर उड़ सकते हैं। Then कुछ एंट्स भी ऐसी होती है जिनके पंख होते हैं, वो भी उड़ सकती हैं। Then cockroaches उड़ सकते हैं। कॉकरोचेस, कॉकरोच ही लिख दीजिए, चलिए कॉकरोच उड़ सकता है। उसके बाद वैस्प, जिनको आप ततैया बोलते हैं, वो भी उड़ सकते हैं। तो इनमें से कोई भी छः आप याद कर पाएँ, सिक्स आप यहाँ पर लिख देंगे। Next is if you could fly like a bird, अगर आप एक बर्ड की तरह उड़ सकते, where would you like to go, what else would you do? आप कहाँ जाना पसंद करते और आप और क्या क्या करते? अगर आप उड़ सकते तो क्या करते आप? आ, कोई भी जगह जो आपको पसंद हो, मान लीजिए आप कश्मीर जाना पसंद करते या फिर कोई जगह आपकी फेवरेट हो, आप वहाँ पर I would like to go to Kashmir, बहुत ठंड होती है, बहुत अच्छा होता है। कई बार आप सोचते हैं ना काश मेरे पंख होते तो मैं उड़ के अभी यहाँ चला जाता। उस जगह का आप नाम लिखिए जहाँ पर आप जाना चाहते हैं। और अगर आप बर्ड की तरह उड़ सकते तो क्या करते? I would race with other birds, आप दूसरी बर्ड्स के साथ शायद रेस लगाते। और कुछ अगर आप करना चाहते हैं उड़ के तो वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। What would happen if birds could not fly but only walk on their feet? अगर बर्ड सिर्फ चल सकती, उड़ ना सकती तो क्या होता? तो लैंड एनिमल ही वो बन जाती एक तरीके से, और फिर बहुत फन ना आता, बहुत मज़ा ना आता। So then they would be similar to other land animals, कुछ डिफरेंट ना होता और बहुत जल्दी उनका शिकार भी हो जाता। अभी देखिए जो हंटर्स हैं वो नहीं पकड़ पाते हैं क्योंकि बर्ड्स एकदम उड़ जाती है। अगर वो सिर्फ चल पाती तो वो दौड़ के उनको पकड़ लेते, क्योंकि छोटी होती है, इतनी तेज़ वो दौड़ नहीं पाती। Let's make a Kock. आपको यहाँ पर एक मुर्गा बनाना है, पूरे आपको प्रोसेस दिया हुआ है। एक पेपर लीजिए, ऐसे फोल्ड कर लीजिए, then उसको ऐसे फोल्ड करिए, फिर ओपन करके ऐसे यहाँ किसके ऊपर कलगी लगा के Okay okay, तो इसी के साथ आपका चैप्टर भी फिनिश होता है। होपफुली सभी को समझ में आ गया होगा। बहुत सारी बर्ड्स के बारे में आपने इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की होगी, कुछ नई चीज़ें पता लगी होगी, कुछ जो पहले आपको पता थी वो आपसे पूछी गई, उनके आंसर्स आपने दिए होंगे। Thank you so much for watching. इसकी क्विज़ और वर्कशीट भी बहुत जल्दी अपलोड कर दी जाएगी। क्विज़ एक्चुअली अपलोडेड है, आप चाहो तो अटेम्प्ट करके देख सकते हैं कितने अच्छे से आपने चैप्टर को समझा है। Okay, thanks again.